हेलो फ्रेंड मेरे पास यह चार्जर है Android फॉन का चार्जर है जो की वर्क नहीं कर रहा है यह देखिए मैं इसको चेक करके देखता हूं इसको मैं पाउर में लगाता हूं सुचौन करने के बाद भी इसका जो लाइट देख रहे है नहीं जल रहा है मतलब यह खराब है इसको हम खोल के देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है और इसको हम बनाते हैं तो वीडियो पर आप बने रहे हैं वीडियो को सुरू से लेकर लास और notification के लिए जो bell का icon है उस पर भी click कर दीजिए दोस्तों इसको देखिए आप इस circuit जला हुआ है यह देखिए काला काला हुआ पड़ा है जल गया है यह और हम देखते हैं इसको इसका जो एक resistance है यह भी देखिए जल रहा है 2.2 ohm का है रैड रैड कलर का है यह हाप बाट का है यह भी जला हुआ है खरे तो change करना ही है में और उसके बाद इसका जो bridge डाइवोड है इसको हम चेक कर लेते हैं क्यूंकि अगर हो जला है ते भी sort हो सकता है तो इसको हम चेक कर लेते हैं तो multimeter लेते हैं और इसको हम continuity पे लगाते हैं और इसको हम चेक करते हैं डाइवोड क्या होता है एक side value बताता है और एक side value नहीं बताता है तो इसको हम चारो को चेक कर लेते हैं कि दोस्तों जो जिदर white है और plus होता है जिदर black होता है माइनस होता है तो multimeter से उल्टा बोलता है यह देखिए एक side से नहीं बोला अब दूसरे side से बजर बोल रहा है मतलब यह ठीक है और इसमें देखते हैं दूसरे में दूसरे में कोई value नहीं बता रहा है sort है बीप कावा आ जा रहा है श्रिफ और इसमें भी sort आ रहा है लास्ट वाले में देख लेते हैं लास्ट वाला ठीक है मतलब यह बीच का दो है यह दीखें लास्ट का यह दोनों दो है यह sort है इस पर बजर वीप कर रहा है इसको हम निकाल कर change कर देते हैं पहले तो यह हमने निकाल दिया है इसको change कर देते हैं पहले हम इसको check कर लेते हैं यह देखिए sort वता रहा है ना यह देखिए यह देखिए वीडियो को मैं fast करके चला रहा हूं दोस्तों क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी आप यह देखिए आपको निकाल कर इसको check कर लेना है multimeter से check करने आपको आता ही होगा एक नया डाइबोल लेते हैं और इसको हम लगा लेते हैं इधर देखिए आप प्लस बाला जो होता है white color का होता है इसको हम प्लस minus के हिसाब से लगा लेते हैं वीडियो को भगाना पड़ रहा है दोस्तों फास्ट नहीं तो लंबी वीडियो बन जाती आप देख कर सीख जाएए और खुद ही आप charger बना सकते हैं इस तरह से में दूसरा भी लगाना है प्लस minus का बहुत ध्यान रखना इसमें गलत लगने पर वर्क नहीं करता है इसके बाद हम इसको solding कर देते हैं सही से और इसको हम चेक करते हैं कपिस्टर पर जो bridge है प्लस minus सही बता रहा है कि नहीं बता रहा है यह बता रहा है एक सैट से एक सैट से नहीं बताना चाहिए मतलब सही के जो bridge है यह हमारा सही हो गया अब अब resistance चेंज कर देते हैं यह 2.2 ohm का है हाप बाट का है यह जल गया है तो इसके मदले हमें दूसरा लगाना होगा दूसरा मेरे पास है यह 2.2 ohm का 1.1 ohm का है इसको हम स्रीज में करके 2.2 ohm का resistance बन गया है चलिए इसको मैं चेक करके दिखाता हूँ values का multimeter को 200 के resistance वाले पर देखिए और 200 के well उस पर रखना यह देखिए 1.2 बता रहा है ना 1.2 और इस साइड लगाते है यह देखिए तो 1.92 मतलब 2.2 ohm का होता है इसको हम इसमें लगा देते हैं इसको निकाल देते हैं पहले और इसको हम लगा देते हैं उसके जगह पे यह भी बर्क करेगा ठीक है इसको हम sorting कर देते हैं आइरन सोल्डर तो आपको खरे दे लेना चीए कब जो रोत पड़ जाये घर पे एक आइरन सोल्डर रखना चाहिए सब को इस तरह से हमें सोल्डिंग कर देना इसको और हम चेक करते हैं बिजली में इसको लगाते हैं यह देखिए इसका जो LED जल जाएगा यह देखिए लेकिन नई जल रहा है इसमें और भी कुछ दिक्कत है यह भी देख लेते हैं पहले इसका जो कैपिस्टर है सौट कर देते हैं इसमें करेंट हो सकता है इसका जो लगा कर इसमें देख लेते हैं DC वोल्ट बना भी रहा है कि नहीं बना रहा है ब्रीच तो यह चेक करना पड़ेगा हमें पहले तो चलिए इसको पहले हम चेक कर लेते हैं इसको light में लगा देते हैं और इसको DC mode पर कर देते हैं DC 600 पर और जो supply आ रहा है bridge के बाद जो capacitor है इस पर हम चेक कर लेते हैं plus minus यहाँ value बता रहा है कि नहीं बता रहा है दो अधाए 300 volt इसका DC volt देखिए आ रहा है लेकिन output नहीं दे पा रहा है तो output में दिक्कत है इसका primary तो इसका ठीक है इसका output चेक कर लेते हैं इसका जो capacitor वगेरा हो सकता है खराब हो या इसका जो divert होता है divert यह भी खराब हो सकता है डाइबोड चेक कर लेते हैं एसर 306 का value होता है इसका यह भी चेक कर लेते हैं इसका हम चेक कर लेते हैं में चीज़ यह होता है secondary में यह यह DC बनाता है यह भी एक सैट से value बताना चीज़ एक सैट से value नहीं बताता है यह एक सैट से बता रहा है एक सैट से नहीं बता रहा है लेकिन यह sort है बीप का आवाज आ रहा है दोनों सैट से इसको हम चेंज कर लेते हैं इसको हम निकाल लेते हैं पहले iron की मदद से यह देखिए sort है दूसरे साइट से भी चेक कर लेते हैं sort है इसके बदले हम दूसरा रखा देते हैं इसी value का sr-300 यह देखिए sort है यह sr-360 है यह हम दूसरा लगा लेते हैं एक खराब है इसको side में रखते हैं और एक मेरे पास दूसरा पढ़ा हुआ है यह यह हम इसको लगा देते हैं अब चल जाना चीए इसको लगाने के बाद अब तो इसमें कुछ बचा नहीं खराब होने लाइक इसको इसको प्लस माइनस के हिसाब से लगा के sorting कर देते हैं वीडियो काफी लंबी हो गई है इसको solding कर देते हैं दोस्तो वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ सेयर करिएगा दोस्तो इस चैनल पे टेकनिकल वीडियो में लेकर आता हरता हूं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नौटिफिकेशन ओन कर लीजिए दोस्तों अगर कुछ समझ में नहीं आता ताप हमें कमेंट कर सकते हैं मैं उसके पर वीडियो जरूर बताऊंगा बताऊंगा अब इसको चेक करते हैं यह ताप टूटी है इसको सोल्ट कर देते हैं पहले कर देते हैं अब यह चल जाना चाहिए इसमें पावर देते हैं यह LED जल गया है मतला भी ठीक हो गया है इसका आउटफूट बोल्ट भी चेक कर लेते हैं पांच बोल्ट निकल रहा है कि निकल रहा है तो इसके लिए मल्टीमिटर से चेक करेंगे इसको DC रेंज पे 20 के पर रख देते हैं और इस पे केपिस्टर के उपर चेक करते हैं कितना वोल्ट बना रहा है यह माइनस प्लस यह देखिए 5.5 वोल्ट के असपास बना रहा है मतलब यह सही है तो दोस्तो इस तरह से आप अपने पुराने चार्जर को फेके नहीं इसको आप बना लें कोई ज्यादा खराब ही नहीं हो देख यह देखिए एसर तिनसो साट का यह डाइवॉड है यह खराब हो गया था और दो डाइवॉड छोटे वाले खराब हो गयते इनिवर्सल एक है और चार ठीक है यह दो एक खराब हो गयते और इसे हमने चेंज कर दिया है और यह रेजिस्टेंस खराब हो गया था रेजिस्टेंस मेरे पस 2.2 ohm का नहीं था 1.1 का था जो कि मैंने ऐसे बना कर स्रीज में करके लगा दिया है यह काम कर रहा है तो दोस्तो वीडियो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में हमारे वीडियो को देखते रहिए वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए सेर करिए अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो हमें कमेंट करिए मैं आपको जरूर बताऊंगा उसके बारे में अगर आप चाहते हैं किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए तो आप हमें बताईए मैं ने टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगा दोस्तो सपोर्ट करिए हमें ठीक है दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में जब तक के लिए धन्यवाद